दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको 100% में से 36% नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 में से 36 नंबर लाना होगा। अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 75 में 27 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 50 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 50 में से 18 नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे 100 नंबर का हो, चाहे 75 नंबर का हो, चाहे 50 नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का 36% नंबर ba एग्जाम में पास होने के लिए लाना होगा। यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, अगर आपको ba एग्जाम में पास होना है तो उतने नंबर का 36% नंबर आपको लाना होगा, तभी आप ba एग्जाम में पास माने जाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको समझ में आ गया हो कि ba एग्जाम में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, ba एग्जाम में आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, अगर आपको ba एग्जाम में पास होना है तो ba एग्जाम में पास होने के लिए आपको उतने नंबर का 36% नंबर लाना होगा, तभी आप ba एग्जाम में पास माने जाएंगे। तो दोस्तों, ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba एग्जाम में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। अब आगे हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो ये बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका 3 सब्जेक्ट के पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका 100-100 नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 52 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 44 नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है पास होने के लिए आपको उतने नंबर का 36% नंबर लाना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में जो है कि 100-100 नंबर का पेपर हुआ है। तो अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 का 36% यानी कि 36 नंबर लाना होगा। जबकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 52 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 44 नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में 36 नंबर से ऊपर आया है, इसलिए हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपका दूसरा सब्जेक्ट दिया है पॉलिटिकल साइंस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 52 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में भी 100 में से 52 नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका 36 नंबर से ऊपर आया है। अब सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 52 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 12 नंबर आया है। तो यहाँ पे सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में तो पासिंग नंबर आ गया है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पे सेकेंड सेमेस्टर में जो है कि आपका 36 नंबर से कम है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पार्ट 1 के अंदर दो है, पार्ट टू में दो सौ अस्सी है, पार्ट थ्री में दो सौ चौंसठ है। और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आठ सौ इकतीस है। और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब यहाँ पे बैक क्यों लगा है उसको ध्यान से समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर जो है कि फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है। और यहाँ पे सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पे सोशोलॉजी के अंदर सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे सोशोलॉजी के अंदर सेकेंड सेमेस्टर में बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से किसी एक सब्जेक्ट के अंदर किसी भी सेमेस्टर में अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में उस सब्जेक्ट के अंदर उस सेमेस्टर में आपका बैक लग जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे की तरफ। यहाँ पे आप दूसरे को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में एब्सेंट दिखा रहा है, यानी कि हिस्ट्री का दोनों पेपर नहीं दिया गया है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छियालीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हिंदी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में एब्सेंट दिखा रहा है, यानी कि हिंदी का भी पेपर नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री का दोनों पेपर नहीं दिया गया है और यहाँ पे हिंदी का भी दोनों पेपर नहीं दिया गया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ बासठ है, पार्ट टू में दो सौ बावन है, पार्ट थ्री में नाइन्टी एट है यानी कि अंठानवे है। और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि छः सौ बारह है। और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है उसको ध्यान समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी का दोनों पेपर नहीं दिया गया है, यानी कि हिंदी के अंदर दोनों में एब्सेंट है। और यहाँ पे हिस्ट्री के भी दोनों पेपर नहीं दिया गया है, यानी कि हिस्ट्री के दोनों पेपर में एब्सेंट है। तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट का दोनों सेमेस्टर में पेपर न देने की वजह से यहाँ पे जो है कि इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिए कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है उसमें से अगर आप दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर का पेपर नहीं देते हैं, यानी कि दोनों सेमेस्टर में अगर आप एब्सेंट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। यहाँ पे आप तीसरे को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौवन नंबर आया है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में भी सौ में से छत्तीस नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर आया है।
अब हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिंदी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और हिंदी के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ नब्बे है, पार्ट टू में दो सौ अस्सी है, पार्ट थ्री में दो सौ सत्तर है और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आठ सौ चालीस है और यहाँ पर रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पास दिखा रहा है। अब यहाँ पे पास क्यों दिखा रहा है उसको ध्यान से समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, यानी कि जितने नंबर का पेपर हुआ है उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर आ गया है, उससे ज़्यादा नंबर आया है, इसलिए यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है और हिंदी के अंदर भी दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे सवाल करते हैं कि सर अगर हमारा छत्तीस नंबर आता है या फिर छत्तीस नंबर से कम आता है तो क्या पास कर दीजिएगा? तो यहाँ पे अगर आपका छत्तीस नंबर आता है या फिर छत्तीस नंबर से ऊपर आता है तो उस कंडीशन में आपको पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो है कि हिस्ट्री के अंदर, पॉलिटिकल साइंस के अंदर, हिंदी के अंदर तीनों सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर आया है या फिर छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, तो इस कंडीशन में जो है कि यहाँ पे इसको पास किया गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। एक बात आपको याद रखना है, अगर आपको बी एग्जाम में पास होना है तो आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा, तभी आप बी एग्जाम में पास माने जाएंगे। अन्यथा अगर आपका कम नंबर आता है तो उस कंडीशन में या तो आपका बैक लगेगा या फिर आपको फेल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।